Chhava, Chhava का टीजर आता है। Chhava मतलब Chhatrapati Shambhaji Maharaj, मतलब छत्रपति Shivaji Maharaj के पुत्र और हिंदवी स्वराज्य अर्थात मराठा साम्राज्य के दूसरे छत्रपति जो बनते हैं, जिनके लिए कहा जाता है धर्मवीर। और ये टीज़र का असल में जो आया है ना Chhava मूवी, इसका नाम असल में धर्मवीर रखना चाहिए था, लेकिन धर्मवीर अगर वो रखते तो साला सारा सारा सेकुलरिज्म यही मर जाता। तो यही इसीलिए उन्होंने जो है Chhava में नाम रखा है सोच समझ के, जबकि उन ये मूवी का नाम धर्मवीर रखना चाहिए था। और धर्मवीर Chhatrapati Shambhaji Maharaj को क्यों कहते हैं ये तो मेरे से बोलने से नहीं बनेगा, आप सर्च करके पढ़ जो है पढ़ लीजिएगा, देख लीजिएगा इसके बारे में कि उन्हें धर्मवीर क्यों कहा जाता है। तो Chhatrapati Shambhaji Maharaj जो कि छत्रपति Shivaji Maharaj के सुपुत्र थे, मराठा साम्राज्य के दूसरे छत्रपति थे, इनके ऊपर मूवी बना रहे हैं बॉलीवुड वाले। तो मैं सोचता हूँ ये लोग मूर्ख बन चुके हैं, फिर ये क्या ये लोग इतना बड़ा रिस्क ले रहे हैं, क्योंकि देखिए बॉलीवुड में जो सेकुलरिज्म का कीड़ा है इसके चलते ये लोग सच्चा इतिहास को दिखाने से रहे, क्योंकि इतने सारे मूवी बन चुके हैं बॉलीवुड में। जोधा अकबर ले लीजिए, सम्राट पृथ्वीराज ले लीजिए, इसके अलावा पानीपत बना है, पेशवा बाजीराव के ऊपर बाजीराव मस्तानी बना हुआ है, और कई सारे मूवी उन्होंने जो है लगान वगैरह बनाए हैं, तो बहुत सारे प्रोपेगेंडा इन्होंने घुसाए हैं और सच्चा इतिहास को तोड़ मोड़ को दिखाया है। तो मुझे इनसे तो उम्मीद नहीं कि लोग सच्चा इतिहास दिखा पाएंगे। और रही बात श्री संभाजी महाराज, Chhatrapati Shambhaji Maharaj की, तो इनका इतिहास इतना कड़वा, इतना भयानक है कि लोग इसको इतिहास सच या फिर सच्चाई मानते ही नहीं है। तो द कश्मीर फाइल जैसा मूवी है जो है ब्लॉकबस्टर और जो है अंधाधुन जो है जो है सड़कों पे आने वाले लोगों को इतना जो है प्रभावित कर सकता है कि देश में सेकुलरिज्म एक दिन में समाप्त हो सकता है, इतना बड़ा क्षमता रखता है मूवी अगर इसको सही तरीके से बनाया गया तो। लेकिन बात वही है, बनाया को किसके द्वारा जा रहा है, बॉलीवुड के द्वारा। और बॉलीवुड से हम इतना उम्मीद तो नहीं रखता मैं, मेरे को तो बिल्कुल भी इसमें एक्सपेक्टेशन नहीं है कि ये लोग सच इतिहास, सच्चा इतिहास को दिखा पाएंगे, क्योंकि सेकुलरिज्म इन लोगों में भर भर के है। सैम बहादुर जैसी मूवीज़ में तो ये लोग सेकुलरिज्म को डालते हैं, फिर तो इतना बड़ा भयानक इतिहास इसमें कैसे बनाएंगे। बात इसका नहीं है कि मूवी में क्या लोग दिखाएंगे, लेकिन बात यह है कि किसी भी इतिहास को टच करके मूवी बनाते हैं फिर उसको जो है दूसरा डायरेक्टर टच नहीं करता, क्योंकि वो मूवी अगर फ्लॉप हो जाती है या चलती नहीं है ना, तो दूसरे डायरेक्टर्स को ये उत्साह नहीं रह पाता कि मूवी बने। इसीलिए जो है जैसे कि मराठों का इतिहास मराठों तक सीमित रह जाता है, गुजराती का इतिहास गुजरात तक सीमित रह जाता है, मतलब सभी जो है लोकल लैंग्वेजेस में जो है अवेलेबल रहते हैं बस, और जो है पैन इंडिया लेवल पर नहीं आ पाते। तो इसी कारण से जो है सबसे बड़ा जो है डाउट हो रहा है मेरे को बॉलीवुड पे कि उन्होंने हमारे इतिहास को सदा बिगाड़ के दिखाया है। और एनसीईआरटी की किताबें तो ऐसे ही बदनाम है फेक हिस्ट्री के लिए, लेकिन साथ में बॉलीवुड भी इसके साथ साथ बदनाम है हमारे जो झूठे इतिहास को दिखाने के लिए। तो मुझे ज़्यादा उम्मीद नहीं है, मैं पहले से बता रहा हूँ कि ये गलती इन लोग ना कर दे कि कहीं फिर से इतिहास को बर्बाद कर दे, क्योंकि ऐसे भी इन लोग बदनाम हो चुके हैं झूठे इतिहास को दिखाने के चक्कर में। देखते हैं कि इस बार Vicky Kaushal को जो फिर से बोला जा रहा है कि नेशनल अवार्ड लोड हो रहा है करके, तो उनका एक्शन जो है, उनका डायलॉग डिलीवरी वगैरह, डायलॉग डिलीवरी तो उतना नहीं दिखा टीजर में, लेकिन उनका रोल है वो जच रहे हैं, ऐसे बात नहीं, उनका लुक ठीक ठाक दिख रहा है संभाजी महाराज के रोल में, उनका वेट गेन भी किया गया है, उनका लुक वगैरह सब चीज़ ठीक ठाक दिख रहा है, उनका हाइट कद काठी भी अच्छा खासा है। लेकिन देखेंगे मूवी में जो है लुक और लुक के अलावा सबसे बड़ा जो कमान होता है डायरेक्टर साहब का होता है, वो किस प्रकार से इसको डायरेक्ट करते हैं और किस मत से और किस प्रकार के प्रोपेगेंडा के साथ इसको बनाते हैं, या फिर जो है उनका मत साफ रहता है, उनका नीयत साफ रहता है और सच्चा इतिहास को दिखा पाएंगे। क्योंकि बहुत बड़ा बात है अगर ये इसमें सच्चा इतिहास दिखा दिए ना, मैं बता रहा हूँ अच्छे अच्छे लोगों का जो है मत जो है बदल जाएगा, उनका जो सोच है वो बदल जाएगा, देश में जो चल रहा है उसके बारे में, फिर देश में जो हुआ उसके बारे में, या फिर हमारे इतिहास में जो है उसके बारे में। बहुत सारे लोगों को पता ही नहीं कि हमारे इतिहास में हुआ क्या है, कैसे कैसे चीज़ें हुई, कैसे कैसे घटनाएं हुई हैं। उनको केवल यही बताया जाता है कि बिना खड़े बिना ढाल के हमें आज़ादी मिल गई गांधी जी के द्वारा, लेकिन असल में उनसे पहले पहले भी जो है इतने सारे संघर्ष हुए, इतने सारे बलिदान दिए गए, इतने बड़े बड़े युद्ध हुए हैं जिनके बारे में पता ही नहीं चलता। मराठ जैसे कि महाराष्ट्र में Chhatrapati Shambhaji Maharaj, छत्रपति Shivaji Maharaj का इतिहास वहीं पर जो है जन लोकगीतों में लोग जन जन जो है उनके सुनते हैं, वही जानते हैं, लेकिन बाहर में उनके बारे में किसी को पता ही नहीं होता। महाराणा प्रताप के बारे में वैसे किसी को पता नहीं होता, गुरु गोविंद सिंह जी के बारे में ऐसे ज़्यादा लोगों को पता नहीं होता। नाम सभी ने सुन रखा होता है लेकिन उनके बारे में जानते कोई नहीं कि उन्होंने क्या किया, उनसे कोई इतना संघर्ष हुआ, वो किस प्रकार से अपना जीवन जिए, किस प्रकार से उन्होंने अपने आप को बलिदान किया हमारे देश की रक्षा के लिए, हमारे धर्म की रक्षा के लिए। इन लोग केवल मीडिया है, बॉलीवुड हो, यूट्यूबर जो कुछ लोग हैं, वो लोग केवल इनको सेकुलर सेकुलर दिखाने के चक्कर में रहते हैं कि सब लोग राजनीतिक कारण से, धार्मिक कारण तो कोई था ही नहीं। तो मुझे इस वीडियो में टीजर में तो अच्छा खासा लगा, जो भी प्रोडक्शन वैल्यू है, लुक की लुक है, जो भी एक्शन डायरेक्टिंग है, जो कि कोरिया का लिया गया है बोल रहे हैं, तो ये सब ठीक है, मेरे को उससे मतलब नहीं। मैं केवल इससे यही शंका है मेरे को कि ये लोग इतिहास के साथ छेड़छाड़ ना करें, क्योंकि मैं इतने बार परेशान हो चुका हूँ बॉलीवुड वालों से, मेरे को तो मेरे तो दिमाग खराब हो गया कि इन लोग का मूवी में क्या बना रहे हैं, क्या दिखा रहे हैं। कि भाई केवल एक काम करो, प्रोडक्शन वैल्यू घटा दो, हर चीज़ घटा दो, जो करना है कम कर लो, लेकिन सच्चा इतिहास को सच्चे तरीके से दिखाओ। जैसे कि विवेक अग्निहोत्री ने दिखाया था द कश्मीर फाइल्स में, उसमें ना प्रोडक्शन वैल्यू हाई हाई था, ना एक्टर्स जो हाई फीस वाले थे, ना कुछ ज़्यादा था, लेकिन भाई उसमें केवल एक चीज़ था, सच्चाई। इसलिए जनता जो सड़कों पर उतर उतर के टिकट बांट रही थी और एक आंदोलन की तरह, क्रांति की तरह वो मूवी जो है पंद्रह सोलह करोड़ के बजट में तीन सौ करोड़ पार कर गया था। अब सोच सकते हैं कि किस लेवल को उसमें कमाई की गई थी, किस लेवल का जो मूवी जो है जनता के बीच में जो है वो प्रसिद्ध हुआ था। तो इस प्रकार से ये मूवी आराम से जो है अच्छा खासा कमाई कर लेगी, लेकिन बात वही है कि आप सच्चाई दिखाने का क्या हिम्मत रख पाएंगे। पुष्पा टू के साथ रिलीज हुई, पुष्पा टू इसके सामने टिक भी नहीं पाएगी, मैं बता रहा हूँ। लेकिन डायरेक्टर में वो क्षमता, वो हिम्मत होनी चाहिए। टक्कर तो ले रहे हैं वो पुष्पा टू के साथ, अल्लू अर्जुन के साथ, लेकिन इसमें वो सच्चाई अगर दिखा पाए ना तो पुष्पा टू कहीं इसके आगे ठहर नहीं पाएगी भाई, बता रहा हूँ मैं। लेकिन बात वही है कि सच्चाई अगर वो दिखा पाए, वो क्षमता उनमें हो तो, क्योंकि मुझे को बॉलीवुड से बिल्कुल भी उम्मीद नहीं है। मैं आपको हो सकता है रिव्यू देते हुए मिलूँ कि ये मूवी ने फिर से घटिया काम किया या फिर डायरेक्टर ने घटिया काम किया हमारे इतिहास को, हमारे महापुरुषों को गलत दिखाने के लिए। मैं इसमें मेरे को अतिशयोक्ति नहीं लगेगा, मेरे को मेरे को अजीब नहीं लगेगा, क्योंकि भाई इन लोग से उम्मीद ही क्या कर सकते हैं। बॉलीवुड वाले हमेशा झूठ दिखाने के लिए तो जो है प्रसिद्ध है, फेमस है, इस, यही इसी के से उनको जाना जाता है प्रोपेगेंडा स्प्रेड करने के लिए। लेकिन मैं यही उम्मीद करूंगा मैं बिल्कुल गलत मेरी बातें साबित हों और इस प्रकार से डायरेक्टर साहब अच्छे तरीके से इतिहास को दिखाए, Vicky Kaushal फिर से नेशनल अवार्ड लाए और हमारा इतिहास घर घर में सभी तक पहुंचे और सभी को इसके बारे में पता चले कि सच्चाई आखिर हुआ क्या था, क्या था, कैसे था, क्या कारण था और परिस्थितियाँ किस प्रकार से उत्पन्न हुई थी उस समय।
और मैं इतना क्यों बोल रहा हूँ कड़वा है, सच्चाई है, तो इसके बारे में आप सर्च कर सकते हैं। Chhatrapati Shambhaji Maharaj, आप यूट्यूब पे सर्च कर लीजिए, गूगल पे सर्च कर लीजिए, उनके बारे में देखिए, पढ़िए, आपको समझ में आ जाएगा कि इतना इतिहास क्यों संकोचजनक है कि ये लोग दिखा पाएंगे कि नहीं दिखा पाएंगे। बाकी मैं इनके बारे में ज़्यादा नहीं बात करूंगा। हमारा पहला ही वीडियो है, हमारे यूट्यूब चैनल पे एक भी वीडियो नहीं है Chhatrapati Shambhaji Maharaj के ऊपर, क्योंकि इनका इतिहास इतना भयानक है, इतना कड़वा है कि इसका सच को सुनने योग्य ही नहीं है लगता है आजकल के जो युवा है वो, इसीलिए इनके बारे में हम बात ही नहीं कर रहे हैं कभी। लेकिन देखते हैं इतना बड़ा रिस्क लिया है बॉलीवुड वाले ने Chhatrapati Shambhaji Maharaj के ऊपर मूवी बना के, जबकि उनके पास मावड़ों के इतिहास है, छत्रपति Shivaji Maharaj के ऊपर इतने सारे मूवी बना के और हज़ार हज़ार करोड़ आराम से कमा सकते हैं, लेकिन उन्होंने इतना बड़ा प्रोजेक्ट बना के रिस्क लिया है। देखते हैं Vicky Kaushal क्या परफॉर्मेंस देते हैं, डायरेक्टर साहब क्या करते हैं, और बॉलीवुड से उनका प्रोपेगेंडा फिर से दिखता है या फिर जो सच्चा इतिहास दिखता है। बाकी धन्यवाद आपका वीडियो देखने के लिए। ये तो हमारा मत था, आप बताइए आप कमेंट्स में कि आप इसके बारे में क्या सुनना चाहते हैं, फिर क्या जानते हैं, फिर जो है आपका मत क्या टीज़र देखते हुए या मूवी किस प्रकार से होगी। आपका वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। जय श्री राम, har har mahadev.